Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, ayush के second round का रिजल्ट आ चुका है जो डबल ए ट्रिपल सी ने जारी किया है। इस वीडियो में हम category wise, course wise cut off देखेंगे कि कौन सी कैटेगरी में कौन से course की क्या cutoff रही है। इसके बाद में वीडियो के लास्ट में आपको मैं लास्ट राउंड की एक्सपेक्टेड cutoff भी बताऊंगा कि क्या cutoff जा सकती है लास्ट राउंड में। तो सबसे पहले हम cutoff के बारे में बात कर लेते हैं। तो cutoff में bms course के लिए ऑल इंडिया government कोटा के लिए जनरल कैटेगरी की 539 cutoff रही है। first round में ये 544 cutoff रही थी। जनरल पीएच की 125, ईडब्ल्यूएस की 536 मार्क्स, ओबीसी की 531, एससी की 421 और एसटी की 408 cutoff रही है bms course के लिए ऑल इंडिया government कोटा के लिए। अब हम ऑल इंडिया एडेड कोटा की, government एडेड कोटा की बात करें तो जनरल कैटेगरी के लिए 533 cutoff रही है, जनरल पीएच 247, ईडब्ल्यूएस 529, ओबीसी 530, एससी 416, एसटी 427 cutoff रही है bms के लिए government एडेड कोटा की। अब bms के जो बीएचयू है उसके लिए बात करें हम तो जनरल कैटेगरी में bms course के लिए बीएचयू की जनरल कैटेगरी का cutoff 590 मार्क्स रही है। जनरल पीएच की 260, ईडब्ल्यूएस की 588, ओबीसी की 586, एससी की 468, एसटी की 453 cutoff रही है बीएचयू के लिए bms course के लिए। अब बात करें bms course के लिए ही सेंट्रल यूनिवर्सिटी जामनगर की, तो 576 जनरल कैटेगरी की cutoff रही है, ईडब्ल्यूएस की 575, ओबीसी की 571, एससी की 458, एसटी की 440 cutoff रही है। ऐसे ही सेंट्रल यूनिवर्सिटी एनआईए जयपुर, जिसकी काफ़ी ज़्यादा डिमांड है, अभी बीएचयू से भी इसकी ज़्यादा cutoff जाने लगी है, तो इसकी जनरल कैटेगरी की 591 है, पीडब्ल्यूडी जनरल कैटेगरी की 203 है, ईडब्ल्यूएस की 585, ओबीसी की भी 585 है, एससी की 474, एसटी की 469 cutoff रही है second राउंड में ayush की। इसके बाद में bms की सेंट्रल यूनिवर्सिटी शिलोंग की बात करेंगे, जनरल कैटेगरी की 552, ईडब्ल्यूएस की 545, ओबीसी की 548, एससी की 430 और एसटी की 435 cutoff रही है bms के लिए सेंट्रल यूनिवर्सिटी शिलोंग की।
अब हम बात करेंगे bhms course के लिए। तो bhms course में ऑल इंडिया government कोटा की government कोटा की जनरल कैटेगरी की 478 कट ऑफ रही है, जो first round में ये 488 कट ऑफ थी, यानी कि यहाँ टेन मार्क्स का, टेन मार्क्स का डिक्रीज हुआ है, टेन मार्क्स डिक्रीज हुए हैं यहाँ। ईडब्ल्यूएस की 449, ओबीसी की 468, एससी की 382, एसटी की 331 कट ऑफ रही है। ऐसे ही हम bhms course के लिए ऑल इंडिया government एडेड कोटा की बात करें इसमें, तो इसमें जो जनरल कैटेगरी की कट ऑफ रही है वो 475 रही है, ईडब्ल्यूएस की 457, ओबीसी की 466, एससी की 378, एसटी की 348 कट ऑफ रही है। अब मैं आपको Category wise, course wise expected cut off बता देता हूं कि क्या कट ऑफ रह सकती है लास्ट राउंड में। जो मैं आपको यहां ये कट ऑफ बता रहा हूं, ये लास्ट राउंड की कट ऑफ बता रहा हूं, यानी कि इसके बाद थर्ड राउंड और mop up राउंड होगा, थर्ड राउंड होगा जिसको mop up राउंड भी कहते हैं ayush की कंडीशन में, और इसके बाद stray vacancy round होगा जो लास्ट राउंड होता है। तो जो थर्ड राउंड होगा उसमें तो टेन मार्क्स के नियर बाई डिक्रीज होंगे, लेकिन जो लास्ट राउंड होगा उसकी एक्सपेक्टेड कट ऑफ ये रह सकती है। बीएमएस के लिए ऑल इंडिया government कोटा के लिए 520, ईडब्ल्यूएस ओबीसी 515, इसमें कैटेगरी में ईडब्ल्यूएस ओबीसी में एक दो मार्क्स, दो तीन मार्क्स का अंतर रह सकता है अप डाउन का। एससी 405, एसटी 380। ऐसे ही bhms, सॉरी, बीएमएस course के लिए ऑल इंडिया एडेड कोटा के लिए 510, ईडब्ल्यूएस ओबीसी 503, एससी 400 और एसटी इसमें रह सकती है एसटी की 375। अब बात करें बीएचयू की क्या रह सकती है, तो 580 रह सकती है, ईडब्ल्यूएस और ओबीसी की 583 रह सकती है, एससी की 460 रह सकती है और एसटी की 445 रह सकती है। एनआईए जयपुर की बात करें हम तो एनआईए जयपुर की 580 रह सकती है जनरल कैटेगरी की, 580 रह सकती है ओबीसी ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की और 470 रह सकती है एससी की और 447 रह सकती है एसटी कैटेगरी की, क्योंकि एनआईए जयपुर में ज़्यादा वैकेंसी नहीं रहती हैं mop up राउंड के लिए, लास्ट राउंड के लिए, फिर भी वैकेंसी तो रहेंगी इसमें, तो ये कट ऑफ रह सकती है इसमें। सीयू शिलोंग की जनरल कैटेगरी की 545, ईडब्ल्यूएस ओबीसी की 540, एससी की 405 और एसटी की 590 कट ऑफ रह सकती है लास्ट राउंड में।
bhms course के लिए ऑल इंडिया government के लिए जनरल Category 455, OBC EWS 440, SC 345, ST 320। Government aided quota के लिए जनरल Category 453, OBC EWS 450, SC 347, ST 325 cut off रह सकती है last round में। ये जो मैं बता रहा हूँ ये last round की एक्सपेक्टेड cutoff है, क्योंकि इस बार ऑल इंडिया में जो 4 राउंड होने हैं इसके भी 4 राउंड होंगे ayush के। ऑल इंडिया का थर्ड राउंड भी होगा और स्ट्रे वैकेंसी भी होगा। तो ये जो cutoff है वो stray vacancy round में जाने की पूरी पूरी पॉसिबिलिटी है। तो ये मैंने आपको, अ, बताया है ayush का second round का cutoff क्या रहा है और एक्सपेक्टेड cutoff क्या रह सकता है। तो मिलेंगे नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, आपसे फिर से मुलाकात होगी। अ, जैसे ही इसकी चॉइस फिलिंग होगी, mop up राउंड की registration, अ, दोबारा से स्टार्ट होंगे, तब भी हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। और क्या रही है इसकी mop up राउंड की cutoff और stray vacancy round की, तो इसके बारे में भी हम आपको अपडेट दे देंगे। तो ये ayush की इंफॉर्मेशन थी। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद।